वेल, आपने बहुत बार लोगों को बात करते हुए सुना होगा कि लोग stock market से करोड़पति बन जाते हैं, करोड़ों रुपया कमा लेते हैं, पर कैसे पैसा stock market से आखिरकार आता कैसे है? वेल, आज इस वीडियो के अंदर आप डेफिनेटली ये सीखने वाले हैं, समझने वाले हैं और इस वीडियो के अंदर मैं आपको एक बहुत अच्छी एडवाइस भी देने वाला हूँ। वो अच्छी एडवाइस इसलिए है क्योंकि इससे आपका लॉन्ग टर्म में बहुत फ़ायदा होने वाला है। आप डेफिनेटली एक बड़ी वेल्थ क्रिएट करने वाले हो अगर आपने इस वीडियो को एंड तक देखा। और अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगती है, वैल्यूएबल लगती है, इस वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा। इसके साथ साथ इस वीडियो में एक चीज़ स्पेशल भी है कि इस वीडियो में आपके लिए एक सरप्राइज भी है। आप इस वीडियो को एंड तक देखेंगे तो you will get to know about that surprise कि आपको क्या मिलने वाला है हमारी तरफ से। अब हम शुरू करते हैं। यहाँ पे सबसे पहली बात जो हमने लिखी s I P. देखिए s I P का मतलब होता है सिस्टमैटिक investment प्लानिंग। अब ये सिस्टमैटिक investment प्लानिंग जितना आपको कॉम्प्लिकेटेड लग रहा है ना, उतना ही आसान है समझना। देखिए अब हमने सबसे पहले बोला कि लोग करोड़ों रुपए कमा लेते हैं, करोड़पति बन जाते हैं, पर बनते कैसे हैं? दो तरीके हैं stock market से पैसा कमाने का। या तो मैं इन्वेस्ट करूं, तो एक तरीका है investing कि हम पैसा डालें, और दूसरा है ट्रेडिंग। आप सोचिए, अब हम ट्रेडिंग की डेफिनेटली इसी सीरीज के अंदर आगे बात करने वाले हैं, हम डिटेल में इसे सीखेंगे भी। पर आज हम जब investing को समझ रहे हैं तो अब हम जब investing की बात करते हैं, एग्जाम्पल के लिए किसी इंसान ने किसी एक स्टॉक के अंदर पांच हजार रुपए डाल दिए, अब वो वेट कर रहा है स्टॉक के बढ़ने का। आपने फंडामेंटल एनालिसिस सीखी, आपने कोई अच्छा स्टॉक पिक किया, आपने उसमें पैसा भी लगा दिया। अब मान लेते हैं वो स्टॉक डबल भी हो गया, वो दस हजार रुपए का हो गया। अब क्या होगा? आप कहेंगे हमारा पांच हजार का फायदा हो गया, बट इससे करोड़पति छोड़ो लखपति भी बने हम क्या? नहीं बने। पैसा तो हमने डेफिनेटली बनाया, पर इससे तो कुछ भी नहीं हुआ, इससे तो वेल्थ नहीं क्रिएट हुई जो हमें चाहिए थी। अच्छा, मेरा एक सवाल है, आप मुझे बताइए। देखिए मैं आपके कंसेप्ट क्लियर करना चाहता हूँ, थोड़ा सा टाइम जरूर लूंगा, but you will love it. हम रोज नहाते हैं, हम रोज खाना खाते हैं, हम एक्सरसाइज भी रेगुलर करते हैं। हमें पता है कि रेगुलर रिजल्ट्स के लिए रेगुलर एफर्ट्स मारने जरूरी हैं। आपकी सैलरी अगर साल में सिर्फ एक बार आए तो कैसा रहेगा? हाँ, आप कहोगे बिल्कुल भी अच्छा ही रहेगा। और अगर महीने में दो बार आए तो आप कहोगे बहुत अच्छा रहेगा। कहने का मतलब है आपको सैलरी हर महीने आती है क्योंकि आप उसके लिए हर महीने हर दिन काम करते हो। आपको पैसा मिलता है मार्केट से, उसके लिए आपको डेफिनेटली मैं समझाऊंगा कि कैसे मिलता है, लोग करोड़ों रुपए कैसे कमाते हैं, पर उसके लिए भी जो investing भी है ना, ये भी रेगुलर होनी चाहिए। सिस्टमेटिक investment प्लान का मतलब क्या है कि मार्केट चाहे ऊपर जा रही है, नीचे जा रही है, ऊपर जा रही है, नीचे जा रही है, यहाँ पे हम वॉलेटिलिटी को बीट कर देते हैं। कुछ लोग कहते हैं मार्केट बहुत ऊपर जा रही है यार, अभी पैसा लगाने का शायद ठीक टाइम नहीं है, या फिर ऊपर जा रही है पैसा लगाओ, और जब गिर रही है तो लोग बेच देते हैं, वो पैसा नहीं लगाते, पर वो खरीदने का हो सकता है अच्छा टाइम। और वॉरेन बफे कहते हैं invest in red to enjoy the green, कि आपको हमेशा मार्केट में तब इन्वेस्ट करना चाहिए कि जब मार्केट में लोग फियरफुल हो।
और जब ग्रीडी हो तो बेच देना चाहिए। पर अभी हम यहाँ पे खरीदने और बेचने की बात नहीं कर रहे, हम यहाँ पे लॉन्ग टर्म की बात कर रहे हैं और उससे होगा क्या मैं आपको बताऊंगा। यहाँ पे हम बात कर रहे हैं कि एग्जाम्पल के लिए आपने सोचा हर महीने की एक तारीख या हर महीने की पांच तारीख, आपने सोचा ये एक तारीख को और पांच तारीख को कोई भी आप एक डेट चूज कर लेते हैं, भैया मैं stock market में हर महीने पांच हजार रुपए इन्वेस्ट करूंगा। अब इससे क्या हो सकता है, इससे आप करोड़पति बन सकते हो। अब वो कैसे बन सकते हो, इसके लिए आपको समझना पड़ेगा। एक बड़ा सिंपल सा सिस्टम, एक सिंपल सी कंसेप्ट है जिसे हम कंपाउंडिंग कहते हैं। सी, जिस दिन मुझे कंपाउंडिंग समझ आया था मेरे होश उड़ गए थे। क्यों उड़ गए थे मैं आपको भी बताऊंगा। अभी तो मैंने पांच हजार की एग्जांपल लिया, इसे आप कितने भी अपने जो भी आपका कैपिटल है उसके आपसे सोच सकते हो। तो मैं आपको कंपाउंडिंग को समझा देता हूँ। एक बहुत सिंपल सा कंसेप्ट है, एक बार समझ आ जाएगा आपकी लाइफ बन जाएगी। देखिए, मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था, इस जो सीरीज की स्टार्टिंग में बताया था कि आपको पैसे को डबल करना जरूरी है, और हमने रूल ऑफ सेवेंटी टू की बात करी थी। हमने रूल ऑफ सेवेंटी टू में क्या समझा था कि हमें जो भी रेट ऑफ इंटरेस्ट मिल रहा है, एग्जाम्पल के लिए बारह परसेंट मिल रहा है, तो सेवेंटी टू से हम डिवाइड कर देंगे तो रफली हमें पता लग जाएगा कि छह साल में हमारा पैसा डबल हो जाएगा। और हमारा गोल क्या है कि इससे कम टाइम में हो, छह साल से तो कम ही लगे, तो हमें बारह परसेंट से ऊपर का हमें चाहिए कि हमें रिटर्न्स मिले। अब वो कैसे मिल सकते हैं, रिटर्न्स मैक्सिमाइजेशन की हम बात करने वाले हैं। अब कंपाउंडिंग क्या होता है कि अगर मैं कहीं पर भी investment करता हूँ, एग्जाम्पल के लिए मुझे कहीं से रिटर्न्स आते हैं और मेरी investment है दस लाख रुपए। अब अगर मुझे एग्जाम्पल के लिए टेन परसेंट के रिटर्न्स आते हैं तो दस लाख का टेन परसेंट क्या हुआ, आप कहेंगे एक लाख रुपए। मुझे एक साल में एक लाख रुपए के रिटर्न मिले, मेरी जो कैपिटल है वो दस लाख से बढ़कर हो गई ग्यारह लाख। अब कंपाउंडिंग का मतलब क्या होता है, ज्यादातर लोग क्या करते हैं, जब पैसा बढ़ा, जो आपको रिटर्न्स आया, इंटरेस्ट आया, ज्यादातर लोग इसे खर्च कर देते हैं। अगर आपने इसे खर्च किया तो पैसा नहीं बढ़ेगा। एग्जाम्पल के लिए किसी की कैपिटल ज्यादा है, किसी की दस करोड़ हो सकती है, सौ करोड़ हो सकती है, हमें किसी चीज से मतलब है कि हमारा कम से कम टाइम लगे। आपका मैक्सिमम अगर छह साल में भी पैसा डबल होता है तो जिस इंसान की आज दस हजार की कैपिटल है उसकी दस हजार का बीस हजार होगा, बट जिसकी दस करोड़ की कैपिटल है उसका दस करोड़ का सीधा बीस करोड़ हो जाता है। ये एक दिन में नहीं होता, एक रात में नहीं होता, it takes years. तो तीन से छह साल के अंदर दस करोड़ से बीस करोड़ रुपए की कैपिटल हो गई आपकी तीन से छह साल के अंदर। अब अगर ये चलता रहेगा प्रोसेस तो बीस करोड़ के चालीस करोड़ होते हैं, चालीस के अस्सी करोड़ होते हैं और अस्सी के एक सौ साठ करोड़ होते हैं। आपको आज एक सीक्रेट बताऊं, अमीर लोग अमीर इसलिए बन रहे हैं क्योंकि वो इसे समझते हैं, पैसे को डबल करने को समझते हैं। आज एक आदमी दस करोड़ के कैपिटल पे है, पर उसको कितनी साइकिल्स लगी तीन से छह साल की, एक दो तीन चार, उसकी चार साइकिल्स के अंदर, अब वो चार साइकिल तीन साल की हो सकती है, चार साल की हो सकती है, मैक्सिमम हमने छह साल की बात करी है। सो हम सिक्स इंटू फोर भी कर दें तो ये आप कहोगे चौबीस साल हो गए।
इसे कम करने के ऊपर हम डेफिनेटली काम करेंगे, बट ये चौबीस साल तब होंगे जब हम प्योरली पैसिव investing कर रहे हैं। अगर आप एक्टिवली इन्वेस्ट करोगे आप इसे बीट कर सकते हो। सो, हमें इसे बीट करना भी है। मैं कहता हूं अगर बारह से चौबीस साल के अंदर कोई आदमी दस करोड़ से एक सौ साठ करोड़ पे पहुंच रहा है, अभी हमने इन्फ्लेशन को एडजस्ट नहीं किया, कई सारे लोग बोलेंगे भाई इन्फ्लेशन भी तो है, महंगाई भी तो बढ़ रही है, भाई आठ परसेंट सात परसेंट के आसपास महंगाई भी बढ़ रही है, तो एक सौ साठ करोड़ की वैल्यू जो आज है वो हो सकता है बारह साल चौबीस साल के बाद ना हो, वो कम हो, बट डेफिनेटली वो दस करोड़ से तो कहीं ज़्यादा होगी। अगर वो कहीं ज़्यादा होगी, आपको एक अभी नंबर्स के लिए बता रहा हूँ क्योंकि प्रोबेबली और न्यू, कि भैया दस करोड़ का एक सौ साठ करोड़ हो रहा है, पर जो आदमी आज कंपाउंडिंग को समझ ही नहीं रहा, वो दस हज़ार बीस हज़ार तीस हज़ार कमा रहा है और सारे खर्च कर रहा है, वो कभी इस प्रोसेस में नहीं आ पाएगा और कभी अमीर नहीं बन पाएगा। So this is highly important. अब मैंने आपको कंसेप्ट समझा दिया, let's come to the point. जब हम s i P की बात कर रहे हैं, अब s i P आप जब करते हो इससे होता क्या है, अब मैं आपको स्क्रीन पर लेके जाऊंगा और एग्जैक्टली दिखाऊंगा कि ये पांच हजार रुपए महीना भी अगर आप इन्वेस्ट करते हो, अब आप इन्वेस्ट कहाँ कर सकते हो, आपके पास इंस्ट्रूमेंट्स क्या है। पहला इंस्ट्रूमेंट है कि हम स्टॉक्स में इन्वेस्ट करें। स्टॉक्स में भी आज आपके पास इंडिया के अंदर ही फैसिलिटी है कि आप इंडियन स्टॉक्स में भी इन्वेस्ट कर सकते हो और आप चाहें तो यूएस स्टॉक्स में भी इन्वेस्ट कर सकते हो। अब यूएस स्टॉक्स में अगर आपको इन्वेस्ट करना है तो आप I N D money पर जाके investment कर सकते हो। I N D money पर सबसे पहले तो फ्री में अकाउंट खुलता है, यहाँ पे कोई आपका चार्जेस भी नहीं है, कोई ब्रोकरेज भी नहीं है। आप I N D money पर जाके आप यूएस स्टॉक अकाउंट खुलवा सकते हो। उसके बाद जब भी आप अपने यूएस स्टॉक अकाउंट को फंड करोगे, आपको एक हज़ार रुपये का, ये मैंने आपको बोला था स्टार्टिंग में कि आपके लिए एक सरप्राइज है, जब आप अपना यूएस स्टॉक अकाउंट बनाओगे I N D money पर और उसे फंड कर दोगे तो आपका जब उसमें बैलेंस ऐड हो जाएगा उसके बाद आपको वन थाउजेंड रुपीज़ तक का एप्पल का शेयर मिलेगा। सो, ये आपके लिए गिव अवे है, ये I N D money के साथ हमारा कोलैबोरेशन है, तो इसके लिए आपको फ्री shares मिल रहे हैं I N D money की तरफ से। अब यूएस स्टॉक में ये भी मैं बता देता हूँ इन्वेस्ट करने के कुछ बेनिफिट्स होते हैं, and definitely will talk about the concept. U S stock account में जब आप फंड कर दोगे, आप एप्पल, गूगल, अमेजॉन जैसी कंपनीज में investment कर सकते हो। हम इनको यूज तो ऑलरेडी करते हैं इनके प्रोडक्ट्स को। अब यहाँ पर कुछ फायदा क्या है, पहली बात तो जब इंडियन स्टॉक्स की बात करते हैं, एग्जाम्पल के लिए आप एम आर एफ में इन्वेस्ट करना चाहते हो, अब आप कहते हो जी स्टॉक तो अस्सी हज़ार से ऊपर का है, अब अस्सी हज़ार तो मेरे पास नहीं है, बट इंडियन stock market के अंदर आपको पूरे का पूरा शेयर खरीदना होता है। यूएस स्टॉक में फायदा क्या होता है कि आप चाहे तो कहो मुझे सौ रुपए की investment करनी है और शेयर आप कह सकते हो अगर डॉलर्स की बात करें सौ डॉलर का है, मतलब आज की डेट में आठ हज़ार से ऊपर का है, तो आप चाहो तो सौ रुपये की भी investment कर सकते हो। तो यहाँ पे नंबर वन फायदा क्या होता है, आप फ्रैक्शनल investment कर सकते हो। अब एक तो ये हो गया फ्रैक्शनल investing, ये भी कंसेप्ट आपको पता होना जरूरी है कि यूएस स्टॉक्स के अंदर ही फ्रैक्शनल investment होती है, इंडियन स्टॉक्स में नहीं होती। दूसरी चीज यहाँ पर क्या होती है, s i P के अंदर जब भी आप s i P करोगे आपको रुपी कॉस्ट एवरेजिंग मिलती है जब आप इंडियन स्टॉक्स में इन्वेस्ट करते हो।
अब ये हम कंसेप्ट थोड़ा सा डिस्कस करेंगे, बट आपको एक चीज़ पता है कि हमारी करेंसी, अभी हम पिछले एक साल की बात करें तो काफ़ी ज़्यादा डेप्रिशिएट हो रही है। कहाँ डॉलर आप देख रहे थे सेवेंटी टू का था, अब एटी टू का हो गया। अब अगर आपने यूएस स्टॉक में इन्वेस्ट किया होता, मान लेते हैं वो स्टॉक सौ डॉलर का है और वो बिल्कुल भी नहीं बढ़ा, एक साल में बिल्कुल नहीं बढ़ा, मैं ऐसा मान के चलता हूँ, तो आपने पहले जब बहत्तर रुपए का डॉलर था तो उसके हिसाब से seven thousand two hundred rupees invest करे थे और वो एक रुपया भी शेयर नहीं बढ़ा, तो आपके सौ डॉलर बिना आपका शेयर बढ़े आठ हजार दो सौ रुपए के हो गए हैं। तो ये आपको एक फायदा मिलता है, क्योंकि देखिए आपको पता है हमारा जो इंडियन करेंसी है लगातार डेप्रिशिएट कर रहा है ओवर the years. तो अगर आगे भी करा, अगर मान लेते हैं कल को एटी टू की जगह, जो मैं चाहता हूँ कि ना हो, बट अगर वो सौ पहुंचा और आप लोगों को पता है कि ऐसा हो सकता है, हाई चांसेस है कि डॉलर सौ रुपये भी पहुंच जाए, तो सौ रुपये पहुंचा तो बिना कुछ किए ये जो आपका हंड्रेड डॉलर का शेयर है वो दस हज़ार रुपये का भी हो जाता है। तो ये यूएस स्टॉक्स में इन्वेस्ट करने का एक एडवांटेज है कि आपको ना सिर्फ रुपी कॉस्ट एवरेजिंग मिल रही है, आपको डॉलर कॉस्ट एवरेजिंग भी मिलती है। और इसमें आपको फायदा क्या है, जब हम s i P की बात कर रहे हैं तो I N D money पर आप s i P कर सकते हो यूएस स्टॉक अकाउंट के अंदर। जब आप फंड कर दोगे तो आप यूएस स्टॉक्स में s i P कर सकते हो। अब हम बात कर रहे थे कि अगर आप कहीं पर भी, मतलब आप इंडियन स्टॉक्स में इन्वेस्ट करो या यूएस स्टॉक्स में इन्वेस्ट करो, तो आपकी पांच हज़ार की investment भी आपको क्या रिटर्न्स दे सकती है, इसे समझिए। देखिए आप खुद जाके गूगल कर सकते हो, बहुत सारे आपको s i P calculators मिल जाएंगे। यहाँ पे मैं एक s i P calculator आपके लिए खोल देता हूँ, जस्ट ए सेकेंड। सो यहाँ पे मैंने आपके लिए एक s i P calculator खोल दिया है, अभी आ जाएगा। यहाँ पर आप देखिए, अगर आप पाँच हज़ार रुपये भी हर महीने इन्वेस्ट करते हो, अभी मैंने यहाँ पे एक्सपेक्टेड एनुअल रिटर्न्स लिए पंद्रह परसेंट की, क्योंकि अगर आप निफ्टी को देखें, मैं आपको यहाँ पे निफ्टी का चार्ट दिखाता हूँ, तो निफ्टी ने पिछले कुछ सालों के अंदर अबाउट पंद्रह परसेंट के आसपास की रिटर्न्स दी हैं। अब निफ्टी ने दिए, सिमिलरली आप अगर नैस्डैक को भी समझते हैं, अब निफ्टी क्या है ये आ, इस सीरीज में बताना बहुत इंपॉर्टेंट है, तो एक मिनट और लूंगा मैं आपको निफ्टी, सेंसेक्स और नैस्डैक समझा देता हूं। देखिए हम इंडेक्स की बात करते हैं, अभी हम जब नेक्स्ट वीडियो के अंदर म्यूचुअल फंड investing को समझेंगे तो मैं आपको ये भी बताऊंगा कि म्यूचुअल फंड्स को आप किस तरीके से चूज कर सकते हो, आपके लिए बेस्ट म्यूचुअल फंड कौन सा रहेगा। सो म्यूचुअल फंड्स के हम बहुत ज़्यादा नाम सुनते हैं, आपको बेस्ट म्यूचुअल फंड कैसे चूज करना है आपके लिए, आपके हिसाब से, वो हम डिटेल में समझने वाले हैं, तो बहुत डिटेल्ड वीडियो होगी नेक्स्ट। अभी हम बात कर रहे थे कि s i P जो होती है स्टॉक्स में भी हो सकती है। s i P आपकी आ, हम इंस्ट्रूमेंट्स की बात जब कर रहे थे, इंडियन स्टॉक्स में हो सकती है, यूएस स्टॉक्स में हो सकती है, म्यूचुअल फंड्स में भी हो सकती है, और आप चाहें तो ई टी एफ के अंदर भी ई टी एफ क्या होते हैं, इसके ऊपर भी एक वीडियो मिलने वाला है आपको। तो आपको एक्सचेंज ट्रेडेड फंड्स क्या होते हैं, इसके ऊपर भी आपको डिटेल वीडियो मिलेगी, इसमें भी आप चाहे तो s.i.p कर सकते हैं। सो, आज हम अभी स्टॉक s.i.p को समझ रहे हैं कि अगर आप एक स्टॉक जो फंडामेंटली आपको स्ट्रॉन्ग दिखता है, अब देखो ये सीरीज से आपको क्या समझ आ रहा है, आपने फंडामेंटल एनालिसिस करी, फंडामेंटल एनालिसिस करके आपने स्टॉक चूज करे जो बहुत अच्छे हैं, उसमें आप कहते हो जी मेरे को एक स्टॉक ऐसा लगता है जो बहुत ही बढ़िया है। आप उस स्टॉक के अंदर investment शुरू करते हो, आप एक महीना से पाँच हज़ार नहीं डालते, आप हर महीने पाँच हज़ार डालते हो। बट उससे होगा क्या वो हम अभी समझने वाले हैं। बट उससे पहले हमने बोला आपको एक बार इंडेक्स समझा देते हैं। तो इंडेक्स में आपको समझना है इंडेक्स होता क्या है। आप निफ्टी सेंसेक्स की बात करते हो, देखो होता क्या है, हम कहते हैं मार्केट गिर रही है। अब मार्केट में तो आप देख रहे हो यार चार हज़ार से ज़्यादा कंपनीज है, तो कैसे पता लग रहा है पूरी मार्केट गिर रही है? तो मार्केट की जो मेजर कंपनीज हैं उनको मिलाकर एक इंडेक्स बना दिया जाता है, जिसे हम देख के बता सकते हैं मार्केट बढ़ रही है घट रही है। तो अब अगर हम बात करें इंडिया के अंदर ना, दो एक्सचेंज है, एन एस ई और बी एस ई। एन एस ई का मतलब होता है national stock exchange, B S E का मतलब होता है बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज। अब ये सवाल मैं कई बार पूछता हूँ, दोबारा से पूछता हूँ, आपको क्या लगता है एन एस ई पर ज़्यादा कंपनीज लिस्टेड है, बी एस ई पर ज़्यादा कंपनीज लिस्टेड है? किसी भी कंपनी को पैसा उठाने के लिए share market में अपना I P O launch करना होता है। जब वो I P O launch करने आती है, I P O का मतलब होता है इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग। मार्केट में बहुत सारे I P Os आते हैं, आपने सुना होगा, पेटीएम का I P O आया, जोमेटो का I P O आया, पॉलिसी बाजार का I P O आया, नाइका का I P O आया। तो I P Os आते हैं, I P Os पैसा उठाती है कंपनीज, तो उन्हें एक्सचेंज पर लिस्ट होना होता है। ज़्यादातर कंपनीज इंडिया में एन एस ई बी एस ई दोनों पर लिस्ट हो जाती है। तो बट फिर भी ज्यादा कंपनीज किस पर लिस्टेड है आप कमेंट करके बताओगे। अब एन एस ई की टॉप फिफ्टी कंपनीज से मिलकर बना है निफ्टी, ओके, एंड बी एस ई की टॉप थर्टी कंपनीज, और ये मार्केट कैप के अकॉर्डिंग होता है, इससे मिलकर बना है सेंसेक्स। सो हम निफ्टी और सेंसेक्स को देखकर ये बता देते हैं कि निफ्टी बढ़ रहा है मतलब मार्केट बढ़ रही है, निफ्टी कर रहा है मतलब मार्केट गिर रही है, सेंसेक्स बढ़ रहा है मतलब मार्केट बढ़ रही है। तो हम सेंसेक्स और निफ्टी को देख के इंडियन stock market के बारे में पता लगा लेते हैं। इसी तरीके से यू एस की जब हम बात करते हैं तो यू एस के अंदर नैस्डैक होता है, जिसमें ज्यादातर I T companies है। तो नैस्डैक के अंदर आपको हंड्रेड कंपनीज दिखती हैं जो I T के अंदर है, यू एस की टॉप हंड्रेड कंपनीज I T की सेक्टर के अंदर। इसके बाद आप S and P five hundred का नाम सुनते हो जिसमें पाँच सौ कंपनीज है। इसी तरीके से डो जोन्स होता है। सो, ये अलग अलग इंडेक्स है, ये यू एस के इंडेक्स है। अब इनके अंदर एक एडवांटेज क्या होता है ये समझना जरूरी है, इसलिए बता रहा हूँ। निफ्टी फिफ्टी एन एस ई की टॉप फिफ्टी कंपनीज, अगर किसी कंपनी का मार्केट कैप नीचे जाएगा तो वो निफ्टी से बाहर हो जाएगी। तो हम आने वाली वीडियोस में इसे डिटेल में समझने वाले हैं। तो निफ्टी में हमेशा टॉप फिफ्टी ही रहेंगी, सेंसेक्स में हमेशा टॉप थर्टी ही रहेंगी, टॉप की कंपनीज ही रहेंगी, आप ये समझ लो। अब जो मैं आपको बता रहा था कि s.i.p से लोग अमीर कैसे बनते हैं, जो कंसेप्ट हमें समझना है वो ये है कि जब आप s.i.p करते हो, वो चाहे पांच हजार रुपए की ही क्यों ना हो, हमने बोला निफ्टी ने पिछले कुछ सालों में पंद्रह परसेंट के आसपास की रिटर्न दी है। तो हम निफ्टी की बात कर रहे हैं, निफ्टी आप देख रहे हो लगातार भागती जा रही है ओवर the years. अब आप यहाँ पर देखिए, अगर आपको एवरेज पंद्रह परसेंट की रिटर्न मिल जाती है, ज़्यादा भी मिल सकती है, कम भी हो सकती है, एवरेज हमने पंद्रह ले लिया और आप लगातार इन्वेस्ट करते जाते हो। एग्जाम्पल के लिए बाईस साल है, आप अपने हिसाब से चेंज कर सकते हो आप कितने साल के लिए इन्वेस्ट करना चाहते हो और अपना अमाउंट बड़ा घटा सकते हो। भाई कोई पाँच हज़ार इन्वेस्ट करता है, कोई पचास हज़ार भी इन्वेस्ट कर सकता है, सबकी कैपेसिटीज अलग है। कोई हो सकता है पाँच सौ रुपये इन्वेस्ट करे हर महीने का, सब कुछ चलेगा। आप एक एग्जाम्पल मैंने लिया है कि लोग कहते हैं stock market से लोग करोड़पति कैसे बनते हैं, s i P करके कैसे करोड़पति बनते हैं। तो यहाँ पे अगर आप पाँच हज़ार भी इन्वेस्ट करते हो पंद्रह परसेंट के हिसाब से, सो आप यहाँ पे देखिए आपने इन्वेस्ट किया था सिर्फ तेरह लाख रुपए, तेरह थर्टीन पॉइंट टू, और आपकी वेल्थ गेन हुई है ninety point three lakh rupees की। मतलब आपका जो एक्सपेक्टेड अमाउंट होगा बाईस साल के बाद आपके पास एक करोड़ रुपए से ज़्यादा होगा। सो ये एक करोड़ रुपए से ज़्यादा के लिए आपने सिर्फ तेरह लाख रुपए इन्वेस्ट किया, वो भी ओवर the years. अब अगर सोचिए, आज आप काफ़ी बड़े हो गए होंगे, ज़्यादातर यूथ मेरी वीडियोस को देखते हैं, आपके फादर ने जब आप पैदा हुए थे तब आपके लिए आपके नाम पे सिर्फ दो हज़ार रुपए की, सिर्फ दो हज़ार रुपए की, आज मान लेते हैं आप बाईस साल के हैं, सिर्फ दो हज़ार रुपए की s i P शुरू करी होती और पंद्रह परसेंट के हिसाब से उन्हें रिटर्न्स मिलती, तो आज आपके लिए वो इकतालीस लाख रुपीस कलेक्ट कर चुके होते हैं। अब आप अपने फ्यूचर के लिए सोच सकते हैं, हो सकता है आपको यार मैं ना दो हज़ार नहीं मैं तो बीस हज़ार जोड़ सकता हूँ हर महीने, और आप कहते हो बट मुझे तो सिर्फ दस साल के अंदर ही पैसा चाहिए, मुझे दस साल के अंदर पैसा चाहिए, हम एवरेज लेके चल रहे हैं, तो दस साल के बाद आपके पास तकरीबन तकरीबन पचपन लाख रुपए होगा। सो ये जो आज आप समझ पा रहे हैं s i P के थ्रू पैसा कैसे गेन होता है, क्योंकि आपकी investment सिर्फ चौबीस लाख रुपए की है, बट आपके पास होंगे पचपन लाख। बट यहाँ पे s i P का जादू ये है, अगर कोई आदमी अपनी s i P शुरू करे और वो इसे बिल्कुल भूल जाए, तो आपको पता है कि एक जनरेशन में वो क्या कर जाएगा। सिर्फ अगर आप कहते हो जी मैं बीस हजार रुपए, जो कि हो सकता है कुछ लोगों के लिए बड़ा अमाउंट हो भी, बट ये गलती से मैं यहाँ पे एक जीरो बढ़ा देता हूँ, मैं नहीं कह रहा ऐसा होगा, बस आप जादू देखना s i P का जादू क्या है। अगर कोई आदमी सौ साल के लिए काम कर दे, जो कि अभी तक शायद ही किसी ने किया होगा, but you can be the one, और आप भूल जाएं, तो ये नंबर पढ़ रहे हो आप, नंबर पढ़ो तो सही, ये चार लाख अस्सी हजार करोड़ है। सिर्फ ढाई करोड़ भी इन्वेस्ट नहीं हुआ होगा सौ सालों में, सिर्फ बीस हजार भी चलता रहेगा, बट compounding से आप कहोगे पुष्कर सर क्या मजाक हो रहा है, ये ये चार लाख अस्सी हजार करोड़ रुपए बन सकता है, बन सकता है। This is the magic of S I P. ऐसे आप कारनामे खुद से कर सकते हो। ये सौ साल का एक अनरियलिस्टिक एग्जाम्पल बहुत सारे लोगों के लिए हो सकता है, बट मैं आपको एक बात बताऊं, मेरी s i P बीस हजार की नहीं है, दो लाख की भी नहीं है, थोड़ी ज़्यादा की है। मेरी s i P, अगर मैं जब ये फिगर्स देखता हूँ ना तो मैं खुद पागल हो जाता हूँ कि यार ये हम अपनी जनरेशन्स के लिए कर सकते हैं। एक सौ साल का एग्जाम्पल है, तो आप कहोगे ज़्यादातर लोग सौ साल नहीं जिएंगे, बट मेरी कोशिश है मैं जीऊँ, तो हम फिटनेस को भी प्रमोट करते हैं। बट अगर आप ये पचास साल के लिए भी कर देते हो, और एग्जाम्पल किसी का अमाउंट कुछ भी हो सकता है, मेरा अमाउंट मैंने कहा थोड़ा सा ज़्यादा है, बट एक एग्जाम्पल है, एक लाख रुपए अगर कोई आदमी करे तो ये जो फिगर्स है ना, ये किसी को डाइजेस्ट नहीं होंगी। आप अपने घर में बात करना कि एक लाख रुपए s i P में अगर कोई इन्वेस्ट करे पचास साल के लिए, पंद्रह परसेंट की रिटर्न्स मिले तो कितना पैसा होगा। मैं इसे हाइड कर लेता हूँ। आपकी investment सिर्फ छः करोड़ की है मेरे भाई, बट यहाँ पे ऑलमोस्ट चौदह सौ करोड़ बन रहे हैं। आप कहोगे कि क्या क्या मजाक चल रहा है ये, but this is the magic, this is how people become rich with S I P. अब आज आपने सिर्फ s i P नहीं समझा, आज आपने क्या क्या समझा इसे समझिए। एक तो इसमें हमने एक चीज को बिल्कुल साइड कर दिया, वो हमने क्या किया कि मार्केट की वॉलेटिलिटी कभी ऊपर है कभी नीचे, कभी ऊपर है कभी नीचे, हमें कोई फर्क नहीं पड़ रहा, हम हमेशा इन्वेस्ट करते जा रहे हैं ऊपर पे भी नीचे पे भी, तो ओवरऑल हमें एक स्टेडी ग्रोथ मिलती है। This is number one. दूसरा, अगर आप, मैंने बोला आप यूएस स्टॉक्स में इन्वेस्ट करते हो तो आपको फायदा क्या होता है कि आपको डॉलर कॉस्ट की भी एवरेजिंग मिलती है, हमारे डेप्रिशिएट होता है रुपी, उसका भी फायदा होगा। सो, आपके पंद्रह सौ करोड़ तो एक होंगे, बट अगर डॉलर और बढ़ गया तो वो और ज़्यादा हो सकते हैं। ठीक है, मैंने I N D money के बारे में आपको बता दिया है, लिंक डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में है। आपको फायदा होगा, हज़ार रुपये का आपको एप्पल का शेयर भी मिल रहा है तो रिडीम कर लो, तो <clears throat> यूएस स्टॉक अकाउंट आप बना सकते हो, it is good. इसके अलावा I N D money पे और भी कुछ फीचर्स हैं जो मैं यूज़ करता हूँ, आपको आपकी नेटवर्थ भी पता लगेगी, आपके सारे बैंक अकाउंट्स में जो भी बैलेंस है, आपकी म्यूचुअल फंड्स में जो investment है, स्टॉक्स में जो investment है, अलग अलग ट्रैक करने की जरूरत नहीं है। So I like that feature. अब एक तो आपको मैंने बोला कि यहाँ पे वॉलिटिलिटी से बच गए, ग्रोथ आपको एक स्टेडी ग्रोथ मिलती है। दूसरी चीज़ क्या है कि अगर आप देखो बिगनर फ्रेंडली है यार, कोई आदमी नया है उसे पता ही नहीं, ज़्यादा कुछ नॉलेज नहीं है, अब उसे एक अच्छा स्टॉक लगता है, मान लीजिए कोई भी I T C अच्छा लगता है, तो आप I T C में चाहें तो आप रेगुलर इन्वेस्ट कर सकते हो। आपको गूगल बहुत अच्छा लगता है, आप गूगल में रेगुलर इन्वेस्ट कर सकते हो, आपको पता है अच्छी कंपनीज है। आपको एशियन पेंट्स अच्छा लगता है, भैया सिंपली ब्लू चिप कंपनी को भी पकड़ लो कोई और आप रेगुलर इन्वेस्ट करते रहो। मैं कहता हूँ कोई भी अमाउंट, आप कहते हो पाँच सौ रुपये हर महीना भाई मेरे पास, मैं पाँच सौ रुपये इन्वेस्ट करना चाहता हूँ, कोई बात नहीं, शुरू तो करो, and that is beginner friendly. इसमें आपका नुकसान होने की प्रोबेबिलिटी बहुत ही कम है, ओवर the years आपको फायदा मिलेगा। आप आप समझो, आप कभी भी बैंक में पैसा रखते हो, आप कोई पॉलिसी कराते हो, किसी इंश्योरेंस कंपनी को पैसा देते हो, इनफैक्ट हम म्यूचुअल फंड्स को भी समझेंगे, ये सारा पैसा लग कहाँ रहा है? ये पैसा सारा stock market में लग रहा है, स्टॉक्स में लग रहा है, क्योंकि स्टॉक्स में रिटर्न्स आती हैं तो वो आपको एक फिक्स छोटा मोटा रिटर्न दे देते हैं। आप एफ डी कराते हो, आपको लग रहा है मेरे को तो सात आठ नौ परसेंट मिलेगा ही मिलेगा, बट कहीं से तो ज़्यादा आ रही होगी ना रिटर्न्स। बैंक डेफिनेटली लोन दे के भी पैसा कमा रहा है, बट वो इन्वेस्ट भी करता है। Bank is an active investor. तो ठीक है, आपको समझ आ गया। यहाँ पे मैंने आपको बोला बिगनर फ्रेंडली भी है। एंड फाइनली लॉन्ग टर्म के बारे में सोचो। शॉर्ट टर्म में s.i.p से कुछ नहीं होगा, ये मैं आपको आज बता दूं। कोई बोले भैया एक महीने में दो महीने में हो जाएगा, बहुत बहुत थोड़ी रिटर्न्स आएंगी। आपका होराइजन बड़ा होना चाहिए। अब वो कितना बड़ा होना चाहिए, मैंने आपको एक कैलकुलेटर के बारे में बता दिया। आप गूगल करो, अपने हिसाब से देखो कि अगर आप s.i.p करते हो, जिस अमाउंट की करते हो, आपके गोल्स क्या है। बाकी नेक्स्ट वीडियो में I will try to help you more on goal setting and realistically choosing the right mutual fund. तो I hope आपको वो वीडियो चाहिए होगा। आप कितने एक्साइटेड हो उस वीडियो के लिए नीचे कमेंट करके बताइएगा। फाइनली ये वीडियो आपको कैसा लगा इसके बारे में भी जरूर बताइएगा। अपना प्यार देने के लिए इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं। And I will see you in the next video. इस वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा उन सब लोगों के साथ जिन्हें अभी तक s.i.p के जादू के बारे में नहीं पता। अच्छा, इस कैलकुलेटर के साथ खेलना जरूर, क्योंकि इससे ये जो मैंने आपको कैलकुलेटर यहाँ पे बताया ना, s.i.p calculator, इसका खेलना जरूर। ऐसे आपको कैलकुलेटर बहुत मिल जाएंगे, कोई भी कैलकुलेटर ले लो, but why you need to play with this calculator, क्योंकि इससे आपकी एक अच्छी आदत बिल्ड होगी। अच्छी आदत क्या? क्योंकि आप मोटिवेट हो जाओगे इन्वेस्ट करने के लिए, और मैं चाहता हूँ कि आप इन्वेस्ट करो। मैंने आपको बोला था कि अच्छी एडवाइस दूंगा आपको, और वो ये है, आज आप किसी भी लेवल पे हो लाइफ में, चाहे आप पाँच सौ रुपये महीना जोड़ पा रहे हो या पाँच हज़ार रुपये महीना जोड़ पा रहे हो, पचास हज़ार रुपये महीना जोड़ पा रहे हो, पहली बात तो आपको आपकी income का टेन परसेंट इन्वेस्ट करना चाहिए। आप टेन परसेंट आपको आज हो सकता है थोड़ा सा पेन दे, बट अगर आप एक किताब पढ़ोगे ना, richest man in the Babylon, ये सबसे बड़ा सीक्रेट है अमीर बनने का, कि जो भी आप कमा रहे हो उसका टेन परसेंट निकाल के इन्वेस्ट करो, और ये आपको लॉन्ग टर्म में वेल्थ जरूर क्रिएट करके देगा। सो stock market से investing करके कैसे अमीर बनते हैं, आज मैंने I hope आपको क्लियर करने की कोशिश करी होगी। Finally I will see you in the next video. Till that time you go self made.